रोजाना खाना चाहिए एक टमाटर, शरीर को मिलते हैं गजब के फायदे। क्या आप जानते हैं कि ठंड के मौसम में रोजाना एक टमाटर खाने से आपको कितने गजब के फायदे मिल सकते हैं? इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ठंड में टमाटर का सेवन कैसे आपके शरीर को पोषक तत्वों से लबालब कर सकता है और आपके स्वास्थ्य को कैसे बनाए रख सकता है। एक छोटा सा टमाटर आपके जीवन में बड़ा बदलाव ला सकता है। ठंड में टमाटर का सेवन कैसे आपके शरीर को न्यूट्रिएंट से भरपूर कर सकता है और आपके रोजाना के जीवन को कैसे सुखद बना सकता है। इसके साथ ही हम आपको बताएंगे कुछ आसान और स्वास्थ्यप्रद टमाटर रेसिपीज भी। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और जाने टमाटर के इन अद्भुत फायदों के बारे में। पहला, टमाटर एक उत्कृष्ट स्रोत है विटामिन सी का, जो दांतों और हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है। विटामिन सी उच्च एंटीऑक्सीडेंट के रूप में काम करता है और मुख्य रूप से कोलेजन के निर्माण में सहायक होता है, जो दांतों के मजबूती और हड्डियों के स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है। टमाटर को साधारणतः स्वादिष्ट रूप में खाया जाता है, लेकिन आप इसे अन्य तरीकों से भी अपने भोजन में शामिल कर सकते हैं। आप टमाटर को सलाद, सूप और सॉस में शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा आप टमाटर का रस भी पी सकते हैं या फिर आप टमाटर की चटनी भी बना सकते हैं। अधिक फायदे प्राप्त करने के लिए टमाटर को अधिकतम संभावित रूप से पकाकर खाना चाहिए। दूसरा फायदा, टमाटर के खाने के कई स्वास्थ्य लाभ हो सकते हैं। खासकर इसमें विटामिन ए, सी, के और फोलेट एसिड होते हैं, जो आंखों के स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद हो सकते हैं। विटामिन ए आंखों के संरक्षण में महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाता है। विटामिन सी और के आंखों के लिए उपयोगी अन्य एंटीऑक्सीडेंट प्रदान करते हैं। एक कच्चा टमाटर खाना आसान और स्वास्थ्यवर्धक होता है। टमाटर का रस निकाल कर पीना भी आंखों के लिए फायदेमंद साबित होता है। टमाटर को आप सलाद में शामिल करके भी आप इससे अच्छा लाभ ले सकते हैं। तीसरा फायदा, टमाटर वजन को कम करने में एक मददगार आहार हो सकता है, क्योंकि टमाटर में कम कैलोरी और उच्च पानी की मात्रा होता है, जिससे यह भूख को शांत करके भोजन की मात्रा को कम करने में मदद करता है। और टमाटर में अधिक पानी होने से यह भोजन की मात्रा को नियंत्रित करने में मदद करता है, क्योंकि पानी भरने की वजह से भूख को कम किया जा सकता है। टमाटर में फाइबर होता है जो पाचन को सुधारता है और भोजन को प्रतिबंधित करने में मदद करता है, जिससे आपको भूख की भावना कम होती है और आप कम खाते हैं। टमाटर का निम्न ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है, जिससे यह शरीर में उच्च शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करता है और भोजन की भूख को भी कम कर सकता है। इसलिए टमाटर को अपने वजन प्रबंधन की रणनीति का हिस्सा बनाना एक अच्छा विचार होता है। और वैसे भी आप यह सुनिश्चित करें कि आप अपने आहार में संतुलित और पूर्णाहारी भोजन शामिल करते रहें। साथ ही साथ नियमित व्यायाम भी आप करें।
हेल्थ से जुड़े और वीडियो को देखने के लिए को Subscribe करें और बेल आइकन को दबाने के साथ ही ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।
health of home
इसके लिए ऑल नोटिफिकेशन को जरूर सेलेक्ट करें।
चौथा फायदा, टमाटर का सेवन मधुमेह के रोगी के लिए फायदेमंद होता है क्योंकि इसमें कम ग्लाइसेमिक इंडेक्स होते हैं, जिससे रक्त शर्करा के स्तर को नियंत्रित रखने में मदद मिलती है। टमाटर में फाइबर की अच्छी मात्रा भी होती है, जो खाने के बाद ग्लूकोज की उच्च रिलीज को कम करने में मदद करता है और इसके प्रभाव से रक्त शर्करा को नियंत्रित भी रखता है। टमाटर में लाइकोपीन नामक एक प्रकार का एंटीऑक्सीडेंट भी पाया जाता है, जो इंसुलिन के संवर्धन को बढ़ावा देता है और मधुमेह के नियंत्रण में मदद करता है। मधुमेह के रोगियों को ध्यान देने की जरूरत होती है कि वे अधिक मात्रा में टमाटर ना खाएं, खासकर अगर उन्हें अन्य कार्बोहाइड्रेट भरपूर लेने की सलाह दी जाती है। वे सही मात्रा में संतुलित रूप से टमाटर का सेवन करें ताकि इसका लाभ उन्हें मिले और उनका रक्त शर्करा पर स्तर नियंत्रित रहे। पांचवा फायदा, टमाटर में लाइकोपीन नामक एक उच्च स्तर का एंटीऑक्सीडेंट होता है जो कैंसर के खिलाफ लड़ाई में मदद करता है, विशेष रूप से प्रोस्टेट कैंसर और पेट के कैंसर के मामले में। लाइकोपीन का सेवन कैंसर के जोखिम को कम करने में मदद करता है। लाइकोपीन को शरीर अधिकतम रूप से अवशोषित करने के लिए टमाटर को पका हुआ या प्रोसेस किया हुआ खाना अच्छा रहता है। टमाटर को पकाने या प्रोसेस करने के बाद लाइकोपीन की मात्रा वृद्धि होती है। और टमाटर को बनाने के अनेक तरीके भी होते हैं, जिनमें टमाटर के सॉप, सूप, सलाद या फिर चटनी शामिल हो सकता है। इन विभिन्न रूपों में टमाटर का सेवन करके आप अपने आहार में लाइकोपीन की मात्रा को बढ़ा सकते हैं और कैंसर के खिलाफ लड़ाई में मदद कर सकते हैं। लेकिन ध्यान दें कि टमाटर का सेवन कैंसर के इलाज का हिस्सा केवल नहीं है और इसे स्वतंत्र रूप से केवल कैंसर के इलाज के विकल्प नहीं माना जाना चाहिए। कैंसर के इलाज के लिए उचित चिकित्सा सलाह लेना हमेशा अच्छा होता है। छठा फायदा, टमाटर ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में मदद करता है। इसमें लाइकोपीन, पोटेशियम, मैग्नीशियम और विटामिन सी जैसे पोषक तत्व होते हैं जो हृदय स्वास्थ्य को बनाए रखने और रक्तचाप को कम करने में मदद करते हैं। पोटेशियम खासकर ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है क्योंकि यह नाट्रियम के साथ काम करके रक्तचाप को कम करने में मदद करता है। विटामिन सी भी रक्तचाप को नियंत्रित करने में सहायक होता है क्योंकि यह धमनियों को स्वस्थ रखने में मदद करता है। टमाटर को अलग अलग रूपों में खाना संभव भी है, जैसे कि कच्चा, पका हुआ, सलाद, सूप या जूस के रूप में। आप इसे अपने भोजन में शामिल करके उसके लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों, आज हमने जाना कि टमाटर के अद्भुत फायदे क्या हैं। ठंड में हर रोज एक टमाटर खाना आपके स्वास्थ्य को कितना बढ़ावा देता है, ये हमेशा याद रखें। टमाटर के अद्भुत फायदों के बारे में जानकर आपको कैसा लगा? इस वीडियो को देखकर आपने यह देखा कि ये छोटा सा टमाटर आपके शरीर को कितना फायदा और स्वस्थ फिट बना सकता है। और आप अब इस बात को आगे ले जाकर इसे अपने दिनचर्या में शामिल करें और स्वस्थ जीवन का आनंद उठाएं। धन्यवाद और मिलते हैं अगली वीडियो में।